अलो अन्दे की हाथ बटे लग जाये तो वो शिकारी नहीं बन जाता गेंडा स्वामी जिसे तुम प्रोफेसर खुराना समझे बैठे हो वो दरसल तुम्हारा अपना ही एजंट है जो फ्रास से प्रोफेसर खुराना का साई की तरह पीछा करता आ रहा है समझे प्रोफेसर तो वहां पहुंच चुके जा उन्हें जाना था मुझे माफ कर देना प्रोफेसर खुराना नहीं आप ही का एजंट है मगर हवाई जाज में ही रिगेडर के कमांडों ने मुझे मजबूर कर दिया प्रोफेसर ने गन पॉइंट पर मुझे जीवन लाल तक पहुंचाया मैंने वहां भी कहना चाहा लेकिन इन्होंने बंवाला हार मेरे कले में डाल दिया मैं कुछ कहता तो महीं जान समारा जाता कि तुम वहां पर भी मारे जाते हैं और यहां पर भी मारे जाओगे मैंने विदेश्य एजन्ट को तो सजा दे दी है प्रिगेडियर मगर प्रलैनस से यह दुश्मन ही तुम्हें बहुत भारी पड़ेगा जो भारी नहों वो दुश्मनी ही क्या प्रलैनाथ तो एक बात मेरी भी अपने कान में अच्छी तरो उतार लो प्रिगेडियर प्रोफेसर खुराना को अब चाहे दुनिया के किसी भी कोने में चुपा लो मैं उसे हासिल करके ही रहूंगा शेख चिल्ली की तरे दिन को सपने देखने चोड़ो गेंडा स्वामी हम आखों से सुर्मा नहीं चुडाते हम आखें ही चुडा लेते हैं ताके सुर्मा लगाने की नौबत ही ना आए और फिर तुम्हारा अंजाम तुम्हारा अंजाम वोई होगा यह आफ क्या करें है भई मानी ना मेरे खून में है ना डॉक्ट्री पेशे मैं डॉक्ट्री पेशे की तो बात हम अभी करेंगे नहीं डॉक्टर गुपता इस वक्त बात है तुम्हारे सच और जूट की माते पे आया हुआ पसी ना पोचो और हमें राजा टंडेल की जूटी नहीं सची रिपोर्ट के असलियत बताओ जूटी रिपोर्ट? हाँ जो रिश्वत लेकर तुमने बनाई और एक मामूल सी प्रगनेंसी को एक खौफनाक रेप का केस बना कर संजय उसके दोनों साथियों को हवाला के पहुचा दिया ये सब छूट है आपको किसे ने खलत बताया है चिलाने से जूट नहीं चुपता डॉक्टर गुपता हमें पहचानो हमें बिगेडियर सूर्यदेव सिंग कहा जाता है हम मुर्दों से सच उगलवा लेते हैं तुम तो फिलहाल जिन्दा हो सच सच कह डालो आप समझते क्यूं नहीं बिगेडियर साफ मैंने कोई खलत रिपोर्ट नहीं बनाई और नहीं को रिश्वत ली है फिर ये क्या है डड़ी ये देखिए ये रुपए आपके कबड में तेरी अड़ी मैं समझी थी कि किची को जीवन दान देने के लिए आप इसमें दवाईया लाए हैं पर बिगेडियर साफ की बात सुनकर जब मैं इसको खोल कर देखा तो पता लगा कि मेरी पिता मेरी लिश्यादी का जोड़ा नहीं कफन खरीदनी के लिए रिश्वत का पैसा लाए है संच्रा हाँ डेली जिस संजेच चवान को अपने जलाकों की पीछे पहुचाया मैं उसे से प्यार करती हूँ अगर संजे को कुछ हो गया तो मैं जिन्दा नहीं होगी मैं मल जाओंगी देखा डॉक्टर हराम के पैसे का रंग जिस पैसे से तुम अपनी बेटी की शादी बड़ी धुमधाम से करना चाहते थे वो ही पैसा अब उसी बेटी का स्वाग चीन सकता है अभी वक्त है शब कुछ सच सच कह दो अब डॉक्टर गुप्ता बयान देंगे जिस से सारी अदालत के सामें जाहर होगा कि असलियत क्या है जज सहब मिस रादा टंडेल के बलाकार की जूटी रिपोर्ट मैं नहीं तयार की थी सच्छाई यह है वो पेट से थी और उनका आबार्शन मैंने ही किया था जज सहब मैंने अपना जमी बेच दिया था मैं अदालत के सामने खुबूर करता हूँ कि मैं जज सहब मैंने जज सहब लिश्रत लेकाद मोग जूटी थी पूट पैने जए मैंने ही किस्दों अचे सच्छाद थी किस्दों कि राजन मेरे चश्मदीद गवा और उसके दोस्तों की आज कोड़ से रिहाई हो चीगी मैं जाता हूँ उन तिनों की इस दुनिया से भी रिहाई कर दो कल ही रक्षा बंधन के दिन कितरी है यद कितरी है stress हूँ पल्टा स्टेस्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टर्ट coward प्वलेत जहुबाई पुटतु हुआ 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 हुआ! नहीं पुझतु यहाई लगाई पंड़ाई कि मेरे दर्वाजे पे कुट्तों को भौकने की इजाजत नहीं है यह शेर की दाहण है अगर नई सुरी तो आके फ़ड़ कर नीचे देख इंस्पेक्टर वाग ले तो अपने आपको समस्था क्या है तेरे जैसे पता ने कितनी खाकी वर्दी वाले हमारी घर की चौकीदारी करते हैं नौकरी करता है पंद्रासो रुपे की और बात करता है प्रलेनाथ से यही पंद्रासो की नौकरी करने वाला एक दिन तुझे देर सो का कफन पहनाएगा प्रलेनाथ आज से तो उल्टी गिंती गिनना शुरू कर दे जिस दिन में मुझे तेरे खिलाब एक भी सबुत मिला ना तुझे आईस्री मौत मारूंगा के तेरी पापरी आत माग ले सोच रहे चला गोली अपनी मा का दूद्ध प्याए तो चला गोली इस बदन को छूने के लिए शेर का कलेजा चाहिए तेरे जासा बुझ दिल और नामद मुझ पर क्या गोली चलाएगा चला पुलीस अफसर पर गोली चलाने के जुर में मैं तुझे की रफ्तार करता हूँ प्रेलन आज जरा भी हिले तो इसकी खोपड़ी कुल दूँगा अगले मेरा पाप तुझे छोड़ेगा नहीं आखिर तुमने वही किया जो हम नहीं चाहते थे आज तक एक बात मेरी समझ में नहीं आई आखिर आप चाहते क्या है क्या आप यह चाहते हैं कि एक के बाद एक की मौत होती रहें और हम चुप-चुप देखते रहें पहले डॉक्टर गुप्टा की मौत हो गई फिर आली मारा गया आज इस प्रेलनाग के पिल्ले ने मुझ पर गोली चलाई यहीं देखिए अगर मैंने बुलेट प्रूफ जाकेट नए पाई नी होती तो मरने वालों की लिस्क में मेरा भी नाम जूट जाता लेकिन इसने तुम पर गोली क्यों चलाई क्योंकि मैंने इसे मजबूर किया था इसके खिलाब सारे सबूत मैंने पहले ही कठा कर लिया थे सवाल था कि अपने बाप के गातिल का चश्मदीद कवा है वागले अब हम इसे उसे स्वताल मिले जाएंगे जहां इसके अंदर के छुपे हुए राज एक बीमारी की तरह बहार आ जाएंगे जो दुश्मन यहां बादा गया समझो उसकी अर्थी उठ गई हमारा यह हथ्यार आप उगलता है जो कुछ हमने पूछा अगर उसका जवाब तुनने सच सच नहीं दिया तो यह हथ्यार तुम्हें जला डालेगा मगर आप चाहते क्या है प्रलाय नात गिर्णा स्वामी तुम्हारा बाप है और अब वही इस देश को खत्म करने की तयारियां कर रहा है की मिसािल की सबसे इंपोर्टन चीज है यह किसे मिसाल फ्यूजे कंड़क्टर कहते है कि जब तक ये मिसाइल में नहीं लगेगा मिसाइल टेक आफ नहीं कर सकता वो एक मुर्दे की तरह होगा कि पहले हमारे देश में मिसाइल फ्यूज कंडुक्टर बनाना इतना असान नहीं था जो कि अब हो गया है कोई हिलेगा नहीं कोन हो तुम तवाल मत करो सिर्फ काम की बात सुनों कि तुम्हें ये फ्यूज कंडुक्टर लेके हमारे साथ चला होगा प्रोफेसर वरना तुमारे सेकुरिटी गाट्स के साथ साथ हिंदोस्तान का ये रिसर्ट सेंटर तुम सभी साइंटिस्टों का परस नहीं किसी भी हालत में तुम्हारे साथ नहीं चल सकता चाहें अंजाम कुछ भी हो ठीक है तो अंजाम देखो नहीं नहीं यह इस देश के भविशे हैं इन्हें मत मारो प्लीज मैं तुम्हारे साथ चलने के लिए तैयार हूं तुम अकेले नहीं शीर्ज कंड़क्टर भी तुम्हारे साथ चाहें है अज़ी यह बहुत कदर लग लोग है मुझे बजा लो डेड़ी जल्दी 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 वो रहा तुम्हारा कभूतर बेटा और उसके गले में है जला देने वाला बॉम उसका रिमोट कंड्रोल हमारे हाथ में है अगर तुमने एक कदम भी आगे बढ़ाया तो उसे जला कर रात कर दिया जाएगा काफी हो गया यह तमाशा बंकरो प्रलैनात हाँ डड़ी आप वहीं कर यह जो यह कहते हैं पर नहीं लोग बहुत खतरनाग लोगे मुझे बार डाले गे क्या चाहते हो तुम्हां क्या मज़दार सवाल किया तुमने समझे नहीं प्रफेसर खुराना को वापस करो और अपने इस कभूतर बेटे को यहां से लेकर रफू चक्कर हो जाओ प्रफेसर उसकी गाड़ी में हमारा ट्रांस्मिटर लगाया जा चुका है वो जो कुछ भी करेगा जो कुछ भी करेगा जहां कहीं भी जाएगा उसकी हर एक मुवम्मेंट की खबर हमें मिलती रहेगा हमारे ट्रांस्मिटर का सिगनल बता रहा है कि गिल्डा स्वामी का अड़्डा वो यह रहा यह से बाहर एक वीरान जगे पहारियों के बीचों बीच है कमांडोस रेड़ी फर आपरेशन तरंगा जिसके फिर में हम तो अपना शीश कंचा देंगे अपना शीश कंचा देंगे जितना भी इस जिसम में बाते सारा लहू बहा देंगे इसकी खातिर जो ठानेंगे वो करके दिखिला देंगे अपनी धर्थी के आगे हम सारा गगन छुखा देंगे इमाम नी रंगा है आपनी रंगा है मेरी जान पिरंगा है मेरी जान पिरंगा है अजरत आगा है आरता है एह जह जहाँ प्डु थेलगाथ अ़िख्वाथ अजर्द गाँ जसरा चते को एह हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ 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 हु से कह दो कि हचार फेंगे जड़ा भी हरकत की तो चीथड़े उड़ा दूगा हाँ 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 हम तो समझे थे कि तुम जंग बाजो की तरह जंग लड़ोगे लेकिन तुम तो गटिया किसम के दवाड़े प्यादे निकले अधूरे में ही हत्यार डाल दिये प्रलायनात कभी को अधूरी नहीं लड़ता प्रिकेडियार देखना चाहते हो तो देखो कि अधार नीचे डालने की बारी तुम्हारी है जाल दो हत्यार प्रिकेडियार अधियार नीचे डाल दो अरसिसाण स्फस्क प्रिकेडिया ना किने ङार अधिया प्रिकेडर किंग मेरा हुझिया। हाँ हाँ मैं हूँ तेरे पिता का कातिल और आज तुम सब का कतल भी मेरे हाथों से ही होगा वागले तुम्हारी गर्मी को ठंडा करने का सामान भी मैं साथ लाया हूँ वो देखो खबरदार अपनी जगे से लेके कोशिश के एक ही बटन दबाऊंगा सब को राक कर दूँगा अगर देखना चाओते हो तो यह देखो अठा backwards इंडिर ना करोगी मेरी जग की शुरुआत और इसके इंतिया होगी तुमारी बरबादी और अंदोस्तान का खात्म हंदोस्तान का खात्म एंड़ूस्तान का खात्म सदीयों सा कुई नहीं कर सका वो यह ख़व भी रहा जो ना कभी पूरा हुआ था और ना कभी शेर बचे ही कितने हैं उन्हें तो हुकूमत भी मारने के जास्त नहीं देती और तुम जैसे घेंड़े की शकल के आवकाद ही क्या मेरी आवकाद का पता तो तुम्हें आज ही चलेगा प्रिगेडियर मैं भी देखता हूं इन शेर के जब्रों में कितने दात हैं कि नमस्कार शिवाजी राव अगले आव आव इड़े की आवलादा तेरी कमी थी या जब तक हमारे देश के इस्ते में तेरे जैसे मंद्रे आएंगे ना हमारे देश का इस्ती तरह तल्यान होता रहेगा नमस्ते वाफ प्रालेनाजी वाफ क्या खूब मिलाई है इन दो देश फक्तों की जोड़ी जो आज देश के नाम पर एक साथ शहीद हो जाएंगे कई शहीद होते आए हैं और कई शहीद होते रहेंगे अपनी धरती मा को बचाने के लिए लेकिन तुम जैसे लोग जो अपने आपको भी नहीं अपनी मा को भी ढौलत की खातर बेचते आए हैं और उनका अंजाम एक गुम नाम लाश की तरह होगा जिसे गिद्द और चीले नोच नोच कर खा जाएंगे नोच नोच कर तो हमारे आदमी तुम्हें खाएंगे मैंने फैसला किया है आज 15 अगस्ट के दिन मैं इस देश को बरबात कर दूंगा आज ओ दिन हमारे और तुमारे सामने है वजा रोहन को अब सिर्प 24 मिनिट बाकिये और 25 मिनिट में क्या होगा ओ तुम सब अपने आख हुआ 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 है थाल проблем कर दो कर दो कर दो कर दुम्हें कर दो कर दो कर दो कर दो जब करिए मैं हुट सोनै पोल्या थाम लच्भ पाँ सकर दोरार को और है वे उन मॉंसकी ब्रिगेडियर ये है मेरी जंग की शुरुआद अब तुम सब के सामने ये मेरे तीनों मिसाइल इस्ट वेस्ट और नौर्थ कमांड को खतम करेंगे और हिंदुस्तान पर विदेशी हुकुमत का जंडा लाहर आएगा और इस देश के बर्बादी तुम सब अपने आँखों से देखोगे ये देखो कर दो करना है वो तो करके ही हम जाएगे आने वाले कल फिर आकर मौसम नया बनाएंगे मौत परोशों से के दो अब उनको हम सपनाएंगे अपने अपने नापो का वो खुद ही कफन सी लाए में आवास ते रंगा है अलान ते रंगा है मेरी जान ते रंगा है मेरी जानती रंगा है खड़े हो बारूत के ठैर पर और पी रहे हो पाइप तुम्हारे जल्वे में कोई कमी नहीं आई ब्रिगेडियर तुम दोनों में से कोई भी अपनी जगे से हिला तो दोनों कैबिन रिबोट कंट्रोल से उड़ा दूगा खबरदार हिलो में बून करग दूगा अद्रि और ये तो हमारे एक छोटे से पीने वाले पाइप का कवाल था अगर कहीं भूले से हमारे इस रोमाल को हाथ कि लगा बैठते तो जलकर राक हो जाते गेंडा स्वामी जलकर राक कौन होगा इस बात का पता तुम्हें अभी चल जाएगा प्रिगेडियर अधर वन ingen स्वार प्राइण प्राइण सुन् में टार थी टो जाइण पाड़।, पाड़।! मुसरा दीसरा सब मिसाइल चालू कर दो कर लेना जी मैं पूरी कोशिश कर रहा हूं लेकिन पता नहीं क्यों एक भी मिसाइल टेक आफ नहीं हो रहा हमारा वो पाइप डाइनमाइट से भरा हुआ था हम जानते थे कि तुम कभी न कभी हमारे हाँ से चीन कर उसे फेंकोगे उसी के दुएं के आज लेकर हमने तुम्हारे सम मिसाइल के फ्यूज कंड़क्टर निकाल लिये हैं गेंडा स्वामी फ्यूज कंड़क्टर अब गेंडा स्वामी, उसे तुह हम निपट लेंगे भूम दालो इसे कि मैं श्वाजी राव बाग लें मराठा मरता है या मारता है याद है मैंने तुझे एक दिन कहाता है यह पंद्रा सो की नोकरी करने वाला एक दिन तुझे देड़ सो का कफन पहनाएगा भाग रहे हो जानी प्रधान मंत्री का खौब देखने वाले मंत्री रिगेडियर का सलाम नहीं लोगे नहीं नहीं मुझे मत पारो मुझे मत पारो जैसा खदार और कहता है मुझे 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 रहे होजे दो रहे हो मुझे मुझे किसे राद लाद प्रुवर प्रुश दो च्रुट पंज अज़ लो झाल क्वजर पुर। लगछ लाद इंग वर अज़ लुशिए तो अज़ दुट मुः नहाँ! कर मुः लड्व मुः घजिन जया रहां तरणगा थे शान तरणगा है मेरे जान तरणगा है मेरे जान तरणगा है